हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं शेफ अशोक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok. तो आज मैं आपको chicken bhuna masala बनाने की बहुत ही इजी और परफेक्ट रेसिपी बताने वाला हूं। इस तरीके से आप ये चिकन बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं।
तो ये देखिए, यह वो chicken bhuna masala जो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ। इस तरह से आप chicken bhuna masala बनाएंगे, खाने में टेस्टी तो बनेगा बनेगा, बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनेगा। और इस रेसिपी की खासियत ये है कि बिल्कुल डिफरेंट टेस्ट मिलेगा आपको। इस तरह का चिकन आपने शायद ही कभी खाया होगा। तो चलिए देखते बनता कैसे है chicken bhuna masala. यहाँ पे मैंने 1 kg with bone chicken लिया है। चिकन को मैंने 2 चम्मच विनेगर और 1 चम्मच नमक वाले पानी में डाल के रख दिया था 5 मिनट पहले। इससे क्या होता है ना, चिकन अच्छी तरह से साफ़ हो जाता है और स्मेल भी ख़त्म हो जाती है। तो ये देखिए 5 मिनट के बाद मैंने पानी को निकाल दिया है और 2 से 3 पानी से अच्छे से धो भी लिया है। तो देखिए वाइटनेस देखिए, अच्छे से चिकन मैंने वॉश कर लिया है यहाँ पे। तो इस तरह से चिकन को आपने धो लेना है। मैरिनेट करेंगे, 1 छोटा चम्मच भर के इसमें नमक डाल दीजिए, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दीजिए, थोड़ा सा आपने इसमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर देना है और चिकन को आपने नमक और मिर्ची के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। कम से कम 15 से 20 मिनट तक इसी मैरिनेशन में छोड़ देना है। इससे ना कलर भी अच्छा आएगा चिकन के ऊपर और नमक का टेस्ट भी अंदर तक चला जाता है। 5 यहाँ पे मैंने प्याज ली है, साथ में 4 टमाटर और 3 से 4 मैंने छोटी छोटी हरी मिर्ची ली है। प्याज और टमाटर को आपने बारीक काट लेना है। टमाटरों को आप पीस के भी डाल सकते हैं और मिर्ची को बीच से फाड़ देना है। थोड़े से खड़े मसाले लिए यहाँ पे, इनसे बढ़िया फ्लेवर आएगा। खड़े मसालों में इस 1 छोटा चम्मच साबुत जीरा, 2 छोटे चम्मच साबुत धनिया, थोड़ी सी सौंफ, 1 चक्री फूल लिया है, 2 छोटे टुकड़े दालचीनी, 2 छोटी छोटी मैंने बड़ी इलायची ली है, 1 छोटा टुकड़ा आपने Javitry लेना है और 2 से 3 लौंग, 2 से 3 छोटी इलायची और 1 छोटा चम्मच मैंने साबुत काली मिर्च ली है और एक मैंने यहाँ पे तेज़ पत्ता लिया है। काली मिर्च का यूज़ आपने थोड़ा सा ज़्यादा करना है इसमें। तो इन सारे मसालों को आपने एक पैन में डाल देना है और पैन में डाल के गैस की फ्लेम आपने ना एकदम लो रखनी है। एकदम लो फ्लेम में आपने मसालों को अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट कर लेना है। ड्राई रोस्ट करने से मसालों का फ्लेवर एक्टिवेट हो जाएगा और दूसरा, जब आप इनको ग्राइंड करेंगे ना, अच्छी तरह से पीस भी जाएंगे। तो ये देखिए मसालों का कलर यहाँ पे हल्का सा चेंज हो चुका है। तो इतनी देर तक आपने मसालों को ड्राई रोस्ट करना है। फिर इसके बाद अपने मसालों को ना ठंडा होने देना है। ठंडा करके इनको पीसेंगे हम। तो ये देखिए मसाले हमारे ठंडे हो चुके हैं, एकदम फाइन पाउडर बना दीजिए। तो ये हमारा चिकन मसाला बनके तैयार हो चुका है और कोई एक्स्ट्रा मसालों का यूज़ नहीं करेंगे, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, बस हम यही मसाला डालेंगे चिकन के अंदर और इसी के साथ पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली है, स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई ली है और उसमें ऑयल ऐड करेंगे। तो 4 से 5 बड़े चम्मच मैंने इसमें ऑयल ऐड कर दिया है। जैसे आपका ऑयल थोड़ा गर्म हो जाए, सबसे पहले इसमें आपने बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है और गैस की फ्लेम हाई करनी है। हाई फ्लेम आपने प्याज को अच्छी तरह से पका लेना है जब तक प्याज का कलर जो वो लाइट गोल्डन ब्राउन होना शुरू ना हो जाए।
तो ये देखिए प्याज का कलर हल्का सा चेंज होना शुरू हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी अच्छी तरह से आपने यहाँ पे पका लेना है। और अब आपने गैस की फ्लेम ना मीडियम रखनी है, क्योंकि पेस्ट जो है ना कढ़ाई के नीचे चिपकता है, तो मीडियम फ्लेम में पेस्ट को पका लीजिए। देखिए पेस्ट भी पक चुका है। हरी मिर्ची भी ऐड कर देते हैं इसमें और इसके साथ में आपने थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर और साथ में इसमें आपने एक छोटा चम्मच भर के Degi Mirch Powder डालना है। Degi Mirch Powder ना तीखा भी कर देता है खाने को और कलर भी अच्छा देता है खाने में। तो इन मसालों को भी थोड़ा सा ना पका लेते हैं प्याज के साथ में। गैस की फ्लेम आपने इस टाइम में एकदम लो रखनी है ताकि हल्दी पाउडर और देगी मिर्च हमारी जले ना। फिर आपने इसमें टमाटर ऐड कर देने हैं और टमाटरों के साथ में आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए एक छोटा चम्मच भर के। नमक से हमारे जो टमाटर हैं ना वो जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, जल्दी गल जाते हैं। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में आपने टमाटरों को तब तक पकाना है जब तक टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए और ऑयल छोड़ना शुरू ना कर दें। तो ये देखिए यहाँ पे टमाटर जो अच्छी तरह से गल चुके हैं, अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं और ऑयल भी छोड़ दिया देखिए। तो इस टाइम में आपने ना मसाला ऐड कर देना है, जो मसाला हमने बना के रखा था। अब आप बोलेंगे कि इतना सारा मसाला बहुत ही मसालेदार चिकन बन जाएगा, नहीं, क्योंकि हमने इसमें जीरा पाउडर और धनिया पाउडर की ही क्वांटिटी ज़्यादा रखी है। खड़े मसाले थे वो तो हमने सिर्फ एक एक ही पीस का यूज़ किया था और वैसे भी धनिया पाउडर और जीरा पाउडर हम चिकन में डालते ही डालते हैं, तो अब यूज़ नहीं करेंगे। तो मसालों को भी देखिए हमने पका लिया यहाँ पे थोड़ा सा। साथ में आपने चिकन भी ऐड कर देना है और चिकन को आपने अच्छी तरह से यहाँ पे भूनना है। अब आपने गैस की फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं करनी है, गैस की फ्लेम आप मीडियम रखिए और मीडियम फ्लेम में चिकन को बुनाई करेंगे। क्यों? क्योंकि पानी का यूज़ नहीं करेंगे हम इस चिकन को बनाने के लिए। जो चिकन के अंदर मॉइस्चर है ना उसी के साथ चिकन को पकाएंगे। तो ये देखिए दो दो मिनट के बाद आप चिकन को ना पलटा चलाते रहिए थोड़ी थोड़ी देर में और इस तरह से आपने चिकन को पकाना है यहाँ पे। अब चिकन को भुनाई करने से ही चिकन नहीं पकेगा, इसको सॉफ्ट करने के लिए आपको ना चिकन को ऊपर से कवर करना पड़ेगा। तो पाँच मिनट भूनने के बाद आपने चिकन को ना ऊपर से कवर कर देना है। गैस की फ्लेम एकदम लो कर देनी है, एकदम लो फ्लेम में पाँच से सात मिनट तक चिकन को पकने देना है। तो लगभग देखिए पाँच मिनट के बाद चिकन को चेक करते हैं कि देखिए मैंने पानी की यूज़ बिल्कुल नहीं किया है, जो चिकन के अंदर मॉइस्चर है अपने आप ही उसने रिलीज़ कर दिया है। कितना पानी हो चुका है उसके अंदर। तो गैस की फ्लेम आपने ना लो ही रखनी है, बढ़ानी नहीं है। और एक बार ना हिलाने के बाद आपने इसको पलटी करने के बाद फिर से इसको ऊपर से कवर करना है। इसी तरह से इसको पाँच से सात मिनट तक पकने दीजिए। तो चिकन को पकते हुए टोटली यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं और एक बार चेक कर लेते हैं। और गैस की फ्लेम आपने ना एकदम लो ही रखनी है, गैस की फ्लेम तेज़ रखें ना आपका चिकन कढ़ाई के नीचे चिपक जाएगा। और अब देखिए पानी ही पानी हो चुका है चिकन में। ये पानी कहाँ से आया? प्याज, टमाटर और चिकन के अंदर से जो पानी निकला है ना वही पानी है। अब आप गैस की फ्लेम हाई कीजिए और हाई फ्लेम में आपने चिकन को तब तक भूनना है जब तक चिकन के अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए।
और पलटा बीच बीच में आपने चलाते रहना है ताकि चिकन जो वो कढ़ाई के नीचे ना चिपके। तो इसका मॉइस्चर ख़त्म करने के लिए आपको पाँच से छः मिनट का टाइम लगेगा और आपके चिकन को टोटली पकने के लिए 20 से 25 मिनट का टाइम लग जाता है। 20 मिनट में छोटे पीसेस और 25 मिनट में बड़े पीसेस पक जाते हैं आराम से। लास्ट में आपने इस चिकन के अंदर अच्छा फ्लेवर लाने के लिए थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देना है। थोड़ी सी आपने इसमें रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड कर देनी है। कसूरी मेथी से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है चिकन में और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर आप इसको थोड़ा सा ग्रेवी में खाना चाहते हैं, थोड़ा सा पानी आप इसमें डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.